नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से UPSC Mania चैनल पर। दोस्तों, आज हम 18 जनवरी के टॉप फाइव currentaffairs को सॉल्व करेंगे और उसे एक्सप्लेन भी करेंगे। ये पूरा सेशन इंटरैक्टिव वे में होगा, इस वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला currentaffairs है, बेरूत कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हमारे हैं A Kuwait, B UAE, C Lebanon, D Algeria. ठीक है, आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वह है लेबनान। दोस्तों, बेरूत जो है लेबनान की कैपिटल सिटी है और ये जो मेडिटेरेनियन सी है, भूमध्य सागर है, बिल्कुल उससे सटा हुआ है। अगर आप इस मैप को देखेंगे तो आपको अच्छे से दिख रहा होगा। तो यहाँ से एक और प्रश्न बन सकता है कि क्या लेबनान जो देश है वह मेडिटेरेनियन सी को टच करता है? तो जी हाँ, आप बिल्कुल अच्छे से इस मैप में देख सकते हैं। दोस्तों, ये बेरूत सिटी जो है एक समय की मिडिल ईस्ट के पेरिस कहा जाता था, लेकिन इस समय इनकी स्थिति काफ़ी गंभीर है। वहाँ पर एक तरीके से आर्थिक अस्थिरता चल चल रही है, राजनीतिक और आर्थिक अस्थिरता दोनों चल रही है। क्योंकि क्या हुआ दोस्तों, 2020 अगस्त 2020 में वहाँ पर एक काफ़ी बड़ा हमला हुआ था, जिससे कई सौ लोग मारे गए थे, हज़ारों लोग घायल हो गए थे। तो जिससे उसके बाद से वहाँ की स्थिति उनकी काफ़ी गंभीर बनी हुई है। मतलब अगर हम बात करें तो 2019 से जो उनकी करेंसी है वो भी डिवैल्यूएट कर गई है काफ़ी, 90% अगर हम बात करते हैं टर्म्स में वो डिवैल्यूएट कर गई है। तो जिससे फ्यूल प्राइसेस भी काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। तो अगर हम पार्ट और एक केस की बात करें तो वहाँ पर जो बिजली आ रही है वह एक या दो घंटे से ज़्यादा दिन भर में नहीं आती है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा वहाँ पे स्थिति गंभीर है और वहाँ के लोग काफ़ी ज़्यादा विरोध भी कर रहे हैं उस सरकार का। तो दोस्तों, ये हुआ पूरा बेरूत में क्या कुछ हो रहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार किस देश का पासपोर्ट दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है? ऑप्शंस हमारे हैं United States, Japan, India, Australia. ठीक है दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है जापान। बी इसका दोस्तों करेक्ट आंसर है। दोस्तों, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 जारी हुआ, जिसमें जो फर्स्ट रैंक मिली है वह जापान को मिली है। दोस्तों, ये जो फर्स्ट रैंक मिली है ये दर्शाता है कि उनका पासपोर्ट कितना मजबूत है। मतलब क्या है दोस्तों कि वहाँ पर एक सौ तिरानवे देश के लोग या तो वीज़ा फ्री या तो फिर वीज़ा ऑन अराइवल ट्रैवल कर सकते हैं। इससे उनकी इकोनॉमी ही ग्रो करेगी। जितना हम कोई भी कंट्री का अगर पासपोर्ट अगर पावरफुल है, स्ट्रांग है, तो इसका मतलब है कि उनकी इकोनॉमी स्ट्रांग होगी ही, क्योंकि वो एक तरीके से सीमलेसली इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को कैरी आउट कर सकते हैं किसी भी कंट्री से। या फिर अगर हम बात करते हैं टूरिज़्म को लेके या ट्रेड को लेके, ठीक है, बिजनेसेस जो होते हैं, बिजनेस ट्रैवल्स जो होते हैं, तो ये सब जो है चीज़ें काफ़ी सीमलेसली होंगी। तो ये दर्शाता है कि उनका पासपोर्ट कितना मजबूत है। अगर हम इंडिया की बात करें दोस्तों, तो इंडिया की रैंक इस बार पचासी है और लास्ट टाइम दोस्तों सतासी थी, तो दो दो रैंक जो है इंडिया ने इम्प्रूव किया है। और अगर हम बात करते हैं कितने कंट्रीज़, मतलब कितने कंट्री के लोग इंडिया में वीज़ा फ्री या फिर वीज़ा ऑन अराइवल ट्रैवल कर सकते हैं, तो 59 कंट्रीज़ जो है इंडिया में ऐसा कर सकती हैं। दूसरे रैंक पे दोस्तों सिंगापुर है और तीसरे रैंक पे दक्षिण कोरिया है। ठीक है दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा राज्य छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव नेशनल यूथ फेस्टिवल का मेजबान है? और हमारे ऑप्शन दोस्तों हैं केरल, मध्य प्रदेश, असम, कर्नाटक। आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वह है दोस्तों कर्नाटक। ठीक है दोस्तों, कर्नाटक में दो सिटी है, हुबली और धारवाड़, वहीं पर इसका आयोजन हुआ है। 12 जनवरी से 16 जनवरी के बीच में इस इस पूरा जो राष्ट्रीय युवा महोत्सव है उसका आयोजन हुआ है। और इसका जो दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसका जो आ, इसका इनॉग्रेशन जो है मोदी जी ने किया था स्वामी विवेकानंद जी के बर्थडे पर। दोस्तों उन्हीं के जन्मदिन पर दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और ये जो आपका राष्ट्रीय युवा महोत्सव है या दोस्तों मेनली जो युवा जो युवा हैं, जो मेनली प्रतिभाशाली युवा हैं, उनको राष्ट्र निर्माण की ओर प्रेरित करने या साथ साथ राष्ट्रीय स्तर पर एक पहचान दिलाने हो तो हर साल जो है यह मनाया, मतलब जो है ये इसका आयोजन होता है। और दोस्तों इसकी थीम की बात करें अगर, तो ये दोस्तों इसकी थीम है विकसित युवा और विकसित भारत। आप इसको पढ़ सकते हैं, ये कुछ परीक्षाओं में ऐसा पूछ सकते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों है, विश्व बैंक की ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट के अनुसार 2023-2024 में भारत की अपेक्षित आर्थिक वृद्धि कितनी है? दोस्तों इसका ऑप्शंस हैं छः परसेंट, छः दशमलव छः परसेंट, सात दशमलव दो परसेंट, आठ दशमलव एक परसेंट। दोस्तों का जो करेक्ट आंसर है वह है बी सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट। ठीक है दोस्तों, ये जो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट है यह वर्ल्ड बैंक जारी करता है, परीक्षा के लिए इतना काफ़ी है। ठीक है, आप इसको ध्यान दीजिएगा और जो ये कितना जारी, कितना मतलब उन्होंने प्रॉस्पेक्ट किया ये भी आप ध्यान रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों है स्वदेश दर्शन 2.0 योजना, स्वदेश दर्शन 2.0 स्कीम जिसे हम कह सकते हैं इंग्लिश में, के तहत चयनित कुमारकोम और बेपोर किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन हमारे दोस्तों केरल, लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय। ठीक है, इसके सही ऑप्शन दोस्तों केरल। दोस्तों स्वदेश दर्शन 2.0 योजना 2022 में केंद्र सरकार ने इसको अनाउंस किया था। अभी जनवरी 2023 में इसका एक शुभारंभ हो गया है। दोस्तों जो स्वदेश दर्शन स्कीम है ये 2014-15 में लॉन्च हुई थी। ये तो आपका 2.0 वर्जन जो अभी इसके पहले भी 2014-15 में स्वदेश दर्शन स्कीम लॉन्च की गई थी, जिसमें 15 ऐसे थीम बेस्ड टूरिस्ट सर्किट्स को सरकार ने मतलब चिन्हित किया था। देखिए यहाँ पर अगर आप फोटो में देखेंगे तो सारी सर्किट्स का नाम लिखा हुआ है। इकतीस राज्य में पंद्रह थीम सर्किट ऐसे मतलब थे और 500 से अधिक ऐसा डेस्टिनेशन उन्होंने पॉइंट आउट किया था। लेकिन दोस्तों इसमें जो आपका स्वदेश दर्शन 2.0 है इसमें क्या अंतर है? दोस्तों देखिए इसमें जो है मेनली कहा गया है कि जो ग्रामीण सर्किट्स हैं और जो आपका माइस है, मतलब जो आपके मीटिंग्स वगैरह होते हैं, बाहर कंट्री के लोग यहाँ पे आते हैं, मीटिंग्स करते हैं या कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, तो उसको भी इसमें प्रमोट कर, एक तरीके से अगर हम कहें तो होलिस्टिकली टूरिज्म सेक्टर को डेवलप करने के लिए ये किया गया है। दोस्तों इसमें क्या हुआ है कि आ, मतलब जो ऐसे पंद्रह पंद्रह से शायद पंद्रह सोलह ऐसे राज्य हैं जिनको चुने गए हैं और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं जिनको चुना गया है, उनको डेवलप किया जाएगा as as a tourist destination. ठीक है दोस्तों, ये हमारा स्वदेश दर्शन 2.0 के संबंध में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। आज के लिए दोस्तों इतना ही है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।